सो हाय अगेन। तो इस वीडियो में हम देखेंगे how to debug और सैड इमोजी, क्योंकि किसी को डीबगिंग पसंद नहीं है, कोई नहीं चाहता कि डीबग करने की नौबत भी आए। सब चाहते हैं कि हम लोगों का फर्स्ट रन में ही अच्छे से प्रोग्राम चल जाए, है ना। तो पर ऐसा होता नहीं है, हमेशा डीबगिंग करनी पड़ती है। तो भाई हम लोगों को क्या है, अभी तक हम लोगों ने जो भी सीखा वो था हैप्पी फ्लो, है ना। हम लोगों ने सीखा कि यार कैसे प्रॉब्लम स्टेटमेंट पढ़नी है, कैसे टाइम मैनेजमेंट करना है, कैसे इनपुट आउटपुट देखना है, एंड कैसे कंस्ट्रेंट से हम लोगों को टाइम लिमिट निकालनी है ताकि टीएलई ना आए। तो अभी तक हम लोगों ने सोचा कि हाँ ऐसा ऐसा करेंगे तो बढ़िया से अच्छे से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी एंड सिलेक्शन पक्का, ठीक है, है ना। पर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, कुछ भी अनएक्सपेक्टेड हो सकता है और कभी भी कुछ भी बग हो सकता है तुम्हारे कोड में। तो हमें आना चाहिए कि हम इसको कैसे debug करें। बेसिकली हमेशा हैप्पी फ्लो में जाओ ऐसा ज़रूरी नहीं है ना। हमारे जैसे हम लोग थिंग्स प्लान करते हैं हमेशा लाइफ में वैसी चीज़ें जाती नहीं है ना। तो हमारे पास एक बैकअप प्लान भी होना चाहिए कि लेट से अच्छा ठीक है, वो बोलते हैं ना कि hope for the best and prepare for the worst. तो वही वाली बात है कि भाई हम लोग सोचेंगे तो सही कि हाँ यार बेस्ट अपना एकदम एक ही बार में हो जाए, पर प्रिपेयर करके जाएंगे वर्स्ट के लिए भी कि भाई सबसे बुरी से बुरी चीज़ भी हो तो भी हमारे पास एक बैकअप प्लान होना चाहिए। तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर तुम्हारा कोड सही से चला नहीं तो तुम क्या करोगे। सब लोग coding करते रहते हैं और कभी कोई नहीं सोचता कि यार अगर मेरा कोड नहीं चला तो मैं इसको क्या करने वाला हूँ, क्या एक्शन प्लान क्या होना चाहिए, है ना। तो बेसिकली मैं बोल रहा हूँ कि तुम्हारे पास एक एक्शन प्लान होना चाहिए कि जब तुम्हारे कोड में कोई बग आ रहा है, लेट्स से सेगमेंटेशन फॉल्ट आ रही है। हाँ पहली बात तो ये है कि ये सारे फॉल्ट तुम्हें पता होनी चाहिए, सेगमेंटेशन फॉल्ट क्या होता है, टीएलई क्या होता है, जितनी भी एरर्स आती है ना वो क्यों आ रही हैं और क्या इनका रीज़न होता है, ये सारा तुमको अच्छे से क्लियर होना चाहिए। अगर नहीं क्लियर है तो मैं इस पर भी एक वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा बाद में। खैर अभी मैं क्या बोल रहा हूँ कि लेट्स से कोई फॉल्ट आ रही है या फिर तुमने बोला कि अगर दो और तीन दिया तो पाँच आना चाहिए आउटपुट में प्लस ओके, पर कुछ छः आ रहा है तो आउटपुट सही नहीं आ रहा, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रही है। तो तुम्हारे पास क्या एक्शन प्लान होगा, तुम कैसे करोगे। तो हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग का कोड हम लोग लिख चुके होते हैं, काफ़ी बड़ा कोड होता है, ठीक है, इसमें कुछ फंक्शंस भी होंगे, दो तीन जगह तुमने फंक्शन बनाए होंगे अगर अच्छे से coding करते हो। तो भाई अब क्या है कि इतना बड़ा कोड है, हम लिख चुके हैं, अब वो अच्छे से काम नहीं कर रहा, तो हमारे समझ में नहीं आता हम लोग क्या करें। हम लोग थोड़ा सा देखते हैं कि यार क्यों नहीं कर रहा, थोड़ा सा फिर से लॉजिक देखते हैं और फिर हम लोग कोड पढ़ने बैठ जाते हैं कि यार यहाँ ये लाइन तो सही लग रही है, ठीक है, फॉर आई ऐसा less than I plus plus, ये भी सही लग रहा है, ये भी सही लग रहा है, ऐसे तो पूरा कोड सही लगता है। और हम लोग debug करने बैठ जाते हैं, पढ़ते रहते हैं कोड को और समझ में आता नहीं है कि कैसे, कहाँ गड़बड़ क्या है, बग कहाँ पर है। तो भाई पहली बात, एकदम स्ट्रिक्ट नो नो है भाई ये मेरे तरफ से कि कभी भी अगर तुम डीबग करने जा रहे हो ना तो कोड पढ़ो मत। तो तुम बोलोगे यार कोड ही नहीं पढ़ो तो डीबग कैसे करोगे, रुक जाओ आते हैं उस पर। मतलब कोड ऐसे हवा में मत पढ़ो कि हाँ बस पढ़ रहे हो कि हाँ सब सही लग रहा है, सब सही तो लगेगा ही, इसलिए तो तुमने लिखा है। अब तुम्हारा काम है एक्शन का, पढ़ने लिखने का काम पहले कर लिया तुमने और गलत हो चुका है, अब तुम्हें एक्शन प्लान फॉलो करना है। एक्शन प्लान क्या है सबसे पहले, अच्छा और नीचे कुछ बटन दिए होते हैं, राइट, कुछ बटन होते हैं, मैंने बोला था इनका भी अच्छा यूज़ होता है। एक बटन होता है उसमें से देखो कंपाइल एंड रन पता है सबको, कंपाइल एंड रन क्या करता है, कंपाइल करेगा और रन करेगा। जो वो लोग सैम्पल इनपुट्स देते हैं ना, जिन पे वो लोग ड्राई रन करते हैं, जिनका आउटपुट पता होता है हम लोगों को, उन पे वो रन कर देता है। सबमिट क्या है, ये एकदम फाइनल बटन है, इसको अभी प्रेस नहीं करना है जब तक अपना सब कुछ पहले का ये ना चल जाए, ये ना चल जाए, तब तक इसको प्रेस नहीं करना है ना, इसको अभी होल्ड पे रखो। कंपाइल रन चलाना पड़ता है, ठीक है। और एक चीज़ और होती है यहाँ पर, टेस्ट कस्टम इनपुट, ऐसा कुछ करके होता है, कस्टम इनपुट या टेस्ट इनपुट, ऐसा करके एक बटन होता है, अलग अलग जगह पे अलग अलग नामों से जाना जाता है, है ना। तो क्या बोल रहा हूँ कि ये किस काम आता है, सबसे ज़्यादा काम आता है डिबगिंग के, और काम भी ले सकते हो इससे, पर जब हमारी डिबगिंग फंसती है ना तो इसको यूज़ में लिया करो। अच्छा क्या मतलब है मेरा, अब देखो, अब मान लो मैंने कोड लिखा, अब एक सिनेरियो लेते हैं, एक सिनेरियो लेते हैं कि कैसे तुम्हें प्रोसीड करना चाहिए। मैंने कोड लिखा, काफ़ी बड़ा कोड है, ठीक है। इस कोड में कुछ फंक्शंस भी हैं, फंक्शन वन है, ठीक है, फंक्शन टू है, यहाँ पर मान लो तीन फंक्शंस हैं कुल, और ये कुछ वैल्यू रिटर्न करते हैं, ये ए रिटर्न करता है, ये बी रिटर्न करता है, ये सी रिटर्न करता है, ठीक है। और यहाँ पर भी मैं कुछ कैलकुलेशन कर रहा हूँ। यहाँ पर मैंने इनपुट ले लिया है, एक्स ले लिया, वाई ले लिया, जी ले लिया। उसके बाद मैंने यहाँ से कुछ कैलकुलेशंस करता हूँ थोड़ी, और फिर मैं कुछ और कैलकुलेट करता हूँ, ई एफ, ई एफ इसमें देता हूँ, फिर फंक्शन निकल के आता है। और यहाँ पर कुछ और कैलकुलेशन करता हूँ, जी एच, जी एच इसमें देता हूँ, जी एच और ए का यूज़ करके फिर बी निकल के आता है। और लेट से यहाँ से बी इसमें दिया और कुछ और वेरिएबल्स ले लो यार, आई ले लो, आई और बी इसमें दिया, सी आया। लास्ट में मैं सी के संग भी कुछ और कैलकुलेशंस करता हूँ यहाँ पर, और आखिर में जो मेरे पास आता है वो होता है के, और मैं रिटर्न के कर देता हूँ। अरे बात समझ, ऐसे ही कुछ कोड होता है ना, कोड एकदम से पूरा एक ही साथ तो लिखा नहीं होता, कुछ कुछ स्टेप्स होते हैं कि ये इतना कैलकुलेट करा, अब हम लोग इस स्टेप पे आ गए। जब हम लोग ड्राई रन करते हैं ना तो हम लोग पता है ना कि हाँ अच्छा ये काम करना है तो इस काम के लिए ये कोड लिख दिया, अच्छा फिर ये और काम करना है कुछ तो इस काम के लिए मैंने यहाँ पर ये कोड लिख दिया। तो कुछ सेगमेंट्स होते हैं बेसिकली जहाँ पर तुम इसको लॉजिकली डिवाइड कर सकते हो कि यहाँ पर एक काम पूरा हो चुका है एंड यहाँ से ये वो दूसरा काम स्टार्ट हो रहा है, तो तुम उस कोड को लॉजिकली डिवाइड करने की कोशिश करो। ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, ये मैं बता रहा हूँ कि मैंने लॉजिकली डिवाइड करा।
और रिटर्न के कर दिया। तो ये तुम्हारा कोड हो गया। अब तुम बड़े हैप्पी हो, तुमने बोला कि यार मैंने तो कोड बड़ा अच्छे से लिखा, अब तुमने इसको रन करा। तो मैं रन करा एक्स वाई जी की वैल्यू के लिए जो के तुम्हारा एक्सपेक्टेड था वो के नहीं आया, कुछ और के आ गया, के डैश, जो कि रॉन्ग है, ठीक है। अब तुम परेशान हो कि तुम्हें debug करना है, अब तुम कैसे स्टार्टिंग करोगे? तो तुम्हारे पास सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि ये तुम टेस्ट कस्टम इनपुट वाला खोलो बॉक्स बटन, एंड उसमें तुम अपने कस्टम इनपुट डालो। ये जो एक्स वाई जी तुमने इनपुट लिया है ना यहाँ पर, ये जो एक्स वाई जी लिया है, ये एक्स वाई जी तुम वो डालो जिस पे तुमने ड्राई रन किया था अपना लॉजिक सोचते टाइम पे, ठीक है। क्योंकि हमें पता है कि ये एक्स वाई जी से क्या क्या वैल्यू आएंगी, क्योंकि इस पर हमने ड्राई रन करा है अपना कोड, तभी उसके बाद कोड लिखा है ना। तुम कोड लिखते कैसे हो? कोड लिखने से पहले कुछ ना कुछ तो एक इनपुट पे चला के देखते ही होगे ना कोड कि हाँ यार इस पर ये सही काम कर रहा है, ये टू और थ्री करेंगे तो फाइव देगा देगा। तो वो इनपुट तुम यहाँ पर दो। यहाँ पर देने से क्या मतलब है, क्या फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि हमें पता होगा कि इतना ये लॉजिकल सेगमेंट हम लोगों ने ये करा कोड का, तो अब मुझे एक्स वाई जी से क्या मिलने वाला है। जो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ ना कि मुझे एक्स वाई जी से मैंने यहाँ पर कुछ काम किया और उसके बाद जो ई एफ आया है, ये ई एफ की वैल्यू मुझे पता होंगी, क्योंकि मैंने इस वाले जो एक्स वाई जी पे क्वेश्चन पे मैंने इस वाले इनपुट पे मैंने एक्चुअली में ड्राई रन करके रखा है, तो मुझे पता है कि ये लॉजिकल सेगमेंट जैसे पूरा होगा तो ये इस ई एफ की वैल्यू क्या आएगी, समझ रहे हो। मुझे हर एक जगह पे पता होगा, एक छोटा सा इनपुट होना चाहिए, ये कोई ज़्यादा बड़ा इनपुट नहीं होना चाहिए, पर एक बार तुम्हें पता चल जाएगा कि इस लॉजिकल सेगमेंट पूरा होने के बाद कोड का यहाँ क्या वैल्यू आने वाली है। फिर तुम्हें पता होगा कि यहाँ इस ये फंक्शन क्या रिटर्न करके देगा। बेसिकली तुमने इसको पूरा ड्राई रन करा होगा तभी तो तुमने ये कोड लिखा है, तो तुम्हें इसके हर एक लॉजिकल सेगमेंट पे तुम्हें पता होगी कि ये वैल्यूज़ जो है ना उल्टी सीधी ये क्या आने वाली हैं। आ रही बात समझ में? तो मैं क्या बोल रहा हूँ, सबसे फर्स्ट काम क्या होना चाहिए, तो मैं ये X Y G test custom input वाला जो बॉक्स है वो खोल खाल के उसमें तुम्हें ये इनपुट अपने जिसमें तुमने ड्राई रन किया है वो डालो, ठीक है, फर्स्ट थिंग। फिर दूसरा काम, जब तक तुमने वो किया और तुम उसको रन कर दो, दूसरा काम क्या है कि भाई तुम री अपना लॉजिक जो है उसके ऊपर दोबारा से जाओ, है ना। देखो क्या तुमने लॉजिक तो गड़बड़ नहीं है, इसको फिर से तुम ड्राई रन करो कि तुमने क्या पता लॉजिक ही गड़बड़ नहीं कर दिया। अगर तुमने दोबारा इसको ड्राई रन किया और यहाँ पर जो भी मैंने बोला ना कोड में, कुछ यहाँ काम किया, फिर यहाँ कुछ वैल्यू आ जाएंगी, यहाँ से फंक्शन कॉल किया, ये सारी वैल्यू निकाल के रखो कि ये सारी वैल्यू इस एक्स वाई जी पे इनपुट देने पे क्या क्या वैल्यूज़ आती हैं एक्चुअल में, ये सारी वैल्यूज़ निकाल के रखो। अब इससे फ़ायदा क्या होगा ये सारी वैल्यू निकालने से? अब इससे फ़ायदा क्या होगा कि तुम्हें हर एक कोड पे पता है कि तुम्हारे इस जगह पे क्या वैल्यू आने वाली है। अब मेन काम शुरू करेंगे हम लोग। हम लोगों ने देख लिया कि हमारा लॉजिक सही है, लॉजिक को हम लोगों ने एक बार रीगो कर लिया कि हाँ यार लॉजिक एकदम करेक्ट है, तो कुछ ना कुछ कोड में सिली मिस्टेक करी होगी। अब हम लोग को इतने बड़े कोड में निकालना है कि वो बग कहाँ पर है, वो बग कहाँ पर है। अगर तुमने लॉजिक को ड्राई रन करा है, दो केस हो सकते हैं ना, तुमने लॉजिक को ड्राई रन करा है फिर से, या तो लॉजिक ही गड़बड़ आएगा तो तुम्हें समझ में आ जाएगा यार तुम्हें लॉजिक में ही कर दिया गड़बड़, है ना। या तो दूसरा केस हो सकता है लॉजिक सही है, लॉजिक सही है इसका मतलब तुमने कोई सिली मिस्टेक करके रखी है कोड में, तो वो तुम्हें निकालना है कि तुम्हें वो बग कहाँ पर किया है। तो पहली चीज़ क्या है कि तुम कस्टम इनपुट डालो, जो भी तुमने कोड रन किया है और अपना लॉजिक रीरन करो। तो मैं लिख लेता हूँ पॉइंट वन इज कस्टम इनपुट, है ना, और रीरन दी लॉजिक, अपना जो भी लॉजिक किया है उसको रीरन करो। ये पॉइंट वन हो गया। अब सेकंड पॉइंट क्या है कि प्रिंट स्टेटमेंट, सबसे ज़्यादा ये काम आने वाले हैं। अब तुम्हें जहाँ जहाँ भी डाउट हो रहा है ना, या फिर जहाँ जहाँ भी कुछ मेजर कोड का मेजर ख़त्म हो गया है, मान लो ये एक लॉजिकल सेक्शन था कोड का, ये ख़त्म हो गया, इसके बाद यहाँ पर तुमने कुछ मेजर चीज़ आ रही है वो तुम कहीं और फिर फंक्शन में डाल रहे हो, तो यहाँ पर एक प्रिंट स्टेटमेंट लगा दो कि प्रिंट करा दो। यहाँ पर अगर ए और बी आ रहे हैं तो ए और बी को प्रिंट करा दिया, ठीक है। फिर फंक्शन है, फंक्शन के बाद फिर से प्रिंट करा दिया कि यहाँ से जो इसकी वैल्यू रिटर्न होके आई है ये प्रिंट करा दी। तो जगह जगह प्रिंट स्टेटमेंट लगा दो, समझ रहे हो, जगह जगह प्रिंट स्टेटमेंट लगा दो और यहाँ लिख दो, लिख भी दो, नहीं तो भूल जाओगे, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रिंट स्टेटमेंट लगा दोगे तो भूल जाओगे कि क्या कौन सी चीज़ है। लिख दो कि प्रिंट करा रहे हैं ए को और फिर ए की वैल्यू, है ना, ऐसे प्रिंट करा रहे हैं अभी बी को, फिर बी की वैल्यू। तो जितनी जगह तुम्हें लग रहा है कि जहाँ जहाँ भी डाउट कि यहाँ पर ये वैल्यू आनी चाहिए थी, लाओ चेक कर लेते हैं क्या ये वैल्यू आई है कि नहीं। एक लॉजिकल सेगमेंट खत्म हो जाए तो उसके बाद प्रिंट स्टेटमेंट लगा दो। आ रही बात समझ? ये कैसे हेल्प करेंगे हम लोगों को? मान लो मान लो क्या हो रहा है कि तुमने अभी तुम्हारे पूरा कोड है, ये हमारा जो सर्च एरिया है ना, बेसिकली ये बेसिकली वही है कि हे स्टैक में अपन नीडल ढूंढ रहे हैं। तो कोड बहुत बड़ा है, कोड बहुत बड़ा है, हम लोग को बग निकालना है। बग कहीं एक जरा सी लाइन में होगा, अभी हम लोगों को नहीं पता। अभी हमारा सर्च एरिया ये पूरा है। हम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, हम लोग कर रहे हैं प्रिंट स्टेटमेंट लगा रहे हैं। मान लो मैंने एक प्रिंट स्टेटमेंट यहाँ डाल दिया, ठीक है, एक दूसरा प्रिंट स्टेटमेंट यहाँ डाल दिया और तीसरा यहाँ डाल दिया। अब मुझे पता है इन सब की वैल्यू, क्योंकि मैंने इस पर ड्राई रन करा है कि क्या वैल्यू आएगी। तो मैंने यहाँ पर प्रिंट हुआ, कोड चला, प्रिंट हुआ ए और बी, मैंने मैच कर लिया। मैंने बोला कि यार हाँ ये ए और बी आना चाहिए था, करेक्ट है। तो मुझे पता चल गया कि इस पूरा एरिया, ये जो ब्लैक कलर से मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ना, इस पूरे एरिया में कहीं गड़बड़ नहीं है, दिस इज़ ऑल करेक्ट. उसके बाद फिर मैंने ये वाला स्टेटमेंट ये इवेल्युएट होगा और यहाँ पर कुछ और प्रिंट होगा सी और डी। फिर मैंने इसको भी मैच कर लिया कि हाँ यार ये भी पूरा सही है, मतलब इतना कोड सही है। मेरा सर्च का एरिया देख रहे हो कैसे नैरो डाउन हो रहा है कि भाई अब मुझे इतना पता कि इसमें कुछ गड़बड़ है। फिर मैंने प्रिंट स्टेटमेंट यहाँ पर लगाया, मैंने बोला यहाँ पर प्रिंट करते हैं, यहाँ से लेट से सी ई प्रिंट हो रहा है। अब ई प्रिंट हो रहा है, अब मैंने इस ई को मैच किया। कैसे मैच किया? क्योंकि मैं पहले लॉजिक को ड्राई रन कर चुका हूँ और मैंने वही कस्टम इनपुट में वही लॉजिक डाला जिस पे मैंने ड्राई रन करके रखा है, तो मुझे पता है कि ई की सही वैल्यू क्या होनी चाहिए। मैंने देखा कि यार नहीं, ये तो मैच नहीं कर रही, तो मुझे पता चल गया यहाँ तक सब सही था, यहाँ तक सब सही था, यहाँ पर गड़बड़ हुई है तो बग का जो एरिया है ना वो यहाँ कहीं पर बग होने वाला है। आ रही बात समझ में? ये जो रेड एरिया है ना यहाँ कहीं बग है, ज़रूरी नहीं है एक ही बग हो, दो बग भी हो सकते हैं, आगे भी कहीं बग हो सकता है, पर तुम्हें पता है कि इसमें तो बग पक्का है ही। अब तुम्हें यहाँ पर सर्च करना है, यहाँ पर भी सेम काम कर सकते हो, प्रिंट स्टेटमेंट लगा सकते हो और चीज़ें देख सकते हो। फिर यहाँ का कोड पढ़ना शुरू करो। जब एरिया बहुत नैरो डाउन कर दो ना तो तुम्हें पता है कि इसी एरिया में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तो ध्यान से देखो क्या गड़बड़ हो सकती है, क्या कर रहे हो, इनपुट गलत ले रहे हो या फिर आई लूप को तुम ख़त्म नहीं कर रहे हो, इन्फाइनाइट जा रहा है, या फिर array out of bound use कर रहे हो, क्या कर रहे हो। तो उस जरा से कोड में रह जाएगा ना तो तुम आराम से फाइंड आउट कर सकते हो। बड़े से कोड में ढूंढोगे समझ में नहीं आएगा। फर्स्ट पॉइंट क्या बताया था मैंने कि कस्टम इनपुट का यूज़ करो और अपना लॉजिक को रीरन कर दो, ठीक है, रीरन लॉजिक। सेकंड पॉइंट क्या बोल रहा हूँ मैं कि जगह जगह प्रिंट स्टेटमेंट लगा दो जहाँ पर भी तुम्हें लगता है कि लॉजिकल सेगमेंट खत्म हो गया। तीसरी चीज़, स्टब कर दो जितनी भी फंक्शंस हैं। अच्छा, अब तुम्हें पहले तो ये स्टब मतलब समझाना पड़ेगा। स्टब मतलब होता है एक तरीके से मॉक कर दो। वैसे स्टब एंड मॉक में डिफरेंस होता है, पर मैं अभी दोनों को इंटरचेंजेबली यूज़ करूँगा, ठीक है। खैर अभी देखो स्टब मतलब क्या होता है। लेट्स से मेरे पास एक फंक्शन है, मुझे पता है कि यार ये तीन वैल्यू लेता है, ये ए लेगा, बी लेगा एंड सी लेगा। ये करता क्या है, ये अंदर ही अंदर ए इंटू बी को मल्टीप्लाई करता है और जो रिजल्ट आता है इस रिजल्ट में प्लस सी करता है, ऐसा ये काम करता है, ठीक है, और कुछ वैल्यू रिटर्न करके देगा। तो मैं क्या कह रहा हूँ, इस फंक्शन को चलाओ मत, मेरा कोड है, कोड अभी काफ़ी बड़ा है, है ना, मैं चाहता हूँ कि मैं नैरो डाउन करूँ। जहाँ जहाँ भी ये फंक्शंस है ना, मान लो यहाँ फंक्शन है, तीन फंक्शन है मेरे कोड में, तो मैं बोल रहा हूँ इन फंक्शंस को एक्चुअली में मत चलाओ। यहाँ से ये वैल्यू रिटर्न करके देता है, मान लो एक्स ये देता है वाई और ये देता है जी। मैं बोल रहा हूँ कि इसको जो है ना चलाओ मत, इसको स्टब कर दो। मुझे पता है कि इस एक्स की वैल्यू अगर मैं इसमें ए बी और सी दे रहा हूँ तो मुझे पता है, मान लो अगर ये दो तीन और पाँच है तो मुझे पता है कि दो इंटू तीन होने वाला है तो छः आएगा और छः प्लस पाँच ग्यारह, तो मुझे पता है कि ये ग्यारह देगा। तो इस लाइन को ही कमेंट कर दो और सीधा सीधा एस की वैल्यू ग्यारह रख दो। आ रही बात समझ में? ऐसे ही इस फंक्शन के लिए भी करो, ऐसे ही इस फंक्शन के लिए करो। मुझे अभी मैं मान के चल रहा हूँ कि ये फंक्शंस मेरे एकदम परफेक्ट हैं और सही काम कर रहे हैं, ठीक है। अगर ये सब करने के बाद मैं कोड रन करता हूँ और आउटपुट एकदम सही आ जाता है, करेक्ट आउटपुट आ जाता है जो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, इसका मतलब क्या है कि किसी ना किसी एक फंक्शन में कुछ गड़बड़ थी, है ना, किसी ना किसी एक फंक्शन में कुछ गड़बड़ थी। इसलिए जैसे मैंने फंक्शन की वैल्यू मॉक करी या स्टब करी, मैंने पता है मुझे कि फंक्शन क्या रिटर्न करने वाला है, क्योंकि मैं किस पे रन कर रहा हूँ, मैं एक कस्टम इनपुट पर रन कर रहा हूँ जो मुझे पता है कि इसमें हर एक कोड के किस किस पार्ट पे क्या क्या आउटपुट देगा, क्योंकि मैं इसको पहले ही ड्राई रन कर चुका हूँ, तो मुझे पता है कि ये फंक्शन क्या रिटर्न करने वाला है। तो मैंने इसको कमेंट करा, मैंने सिंपल इसकी वैल्यू यहाँ रख दी कि x is equal to eleven आने वाला है, y is equal to thirteen आने वाला है और z is equal to nineteen आने वाला है। मैंने यहाँ पर ये सारी वैल्यू रख दी, मुझे पता है ये फंक्शन ऐसे काम करेगा तो ये ग्यारह रिटर्न करेगा, ये फंक्शन ऐसे काम करेगा तो तेरह और ये उन्नीस। और ये सब करने के बाद मेरा आउटपुट करेक्ट हो गया। पहले आउटपुट गड़बड़ था, मतलब क्या इनमें से कोई एक फंक्शन सही काम नहीं कर रहा जैसा इसको काम करना चाहिए था। फिर क्या करो, एक एक फंक्शन को उठाओ, पहले किसी एक को अनकमेंट कर दो। लेट्स से इस वाले को पहले वाले तीन फंक्शन थे, पहले किसी एक को अनकमेंट कर दो, इसको अनकमेंट किया, उसके बाद भी अगर आंसर करेक्ट आ रहा है इसका मतलब क्या ये सही काम कर रहा है। फिर मान लो मैंने इसको अनकमेंट किया, अगर तब भी आंसर सही आ रहा है मतलब ये भी सही काम कर रहा है। मैंने जैसे इसको अनकमेंट किया ना तो तभी आंसर गलत हो जाएगा क्योंकि ये सही काम नहीं कर रहा था। तो तुमने क्या नैरो डाउन कर दिया ना सर्च, तुम्हें पता चल गया कि पूरे कोड में इतना बड़ा कोड है, खाली ये फंक्शन गड़बड़ है जिसकी वजह से आउटपुट गड़बड़ आ रहा है। तो तुम इस फंक्शन को खोलो और इसमें काम करो। तो इसे बोलते हैं स्टब करना, कि तुमने वैल्यू उसकी स्टब कर दी, मॉक कर दी, बेसिकली तुमने फंक्शन को चलाया ही नहीं। फिर से बोल रहा हूँ, स्टब वर्सेस मॉक अलग अलग चीज़ें होती हैं, पर मैं इंटरचेंजेबली यूज़ कर रहा हूँ। फंक्शन को तुमने चलाया नहीं, तो तुमने बोला कि यार ये फंक्शन जो है ये वैल्यू रिटर्न करेगा अगर सही काम करा, और जैसे ही तुमने इसको अनकमेंट करा और फिर से आंसर गलत आ गया तो तुम समझ जाओगे कि यार इसी फंक्शन में गड़बड़ है, इसको कमेंट किया था और आंसर को मैंने जो भी इस फंक्शन से रिटर्न होने वाला था उसको जैसे ही मॉक कर लिया था तो भाई आंसर सही हो गया था, और जैसे ही मैंने इसको अनकमेंट किया और जैसे ही ये फंक्शन चला फिर से आंसर गलत हो गया, मतलब फंक्शन में गड़बड़ है। चलो फिर आ जाते हैं फोर्थ पॉइंट पे। फोर्थ पॉइंट क्या है, कमेंट। कमेंट से क्या मतलब है मेरा कि कमेंट करो specific part of your code. मतलब क्या है कि कभी-कभी क्या होता है, अभी तक तो हम लोग देख रहे थे कि आउटपुट जो है हम लोग का आउटपुट रॉन्ग आ रहा था। कभी-कभी क्या होता है कि आउटपुट आता ही नहीं है, सेगमेंटेशन फॉल्ट आ जाती है, है ना। मान के चल रहे हैं, मान लो सेगमेंटेशन फॉल्ट आ रही है, अरे यार क्या स्पेलिंग लिख रहा हूँ, सेगमेंटेशन है ना, सेगमेंटेशन फॉल्ट आ रही है तो आउटपुट आएगा ही नहीं, हम लोग को पता नहीं चलेगा रॉन्ग हो रहा है कि राइट हो रहा है। उस केस में क्या करोगे, तो उस केस में क्या करो, उस केस में तुम अपने कोड का थोड़े थोड़े पार्ट कमेंट कर दो। मान लो ये पार्ट मैंने कमेंट कर दिया और फिर से चला के देखो, अगर चला के देखो, अगर ये पार्ट कोड कर मैंने कमेंट करके रखा है, अगर मैंने ये कमेंट करके रखा है और सेगमेंटेशन फॉल्ट नहीं आती है, इसका मतलब क्या है कि सेगमेंटेशन फॉल्ट इस पार्ट ऑफ कोड से आ रही थी, आ रही बात समझ में। तो ये कहाँ काम आएगा, कमेंट करो specific part of your code जब तुम्हारी सेगमेंटेशन फॉल्ट वगैरह आ रही है। तो बेसिकली तुम्हें पता नहीं है कि सेगमेंटेशन फॉल्ट कौन सी लाइन दे रही है, तो तुम कुछ पार्ट ऑफ कोड कमेंट कर दिया, है ना। चलो अभी भी सेगमेंटेशन फॉल्ट आ रही है, मतलब इस वाली लाइन से कोई मतलब नहीं है, ये सारी लाइन बढ़िया है, ये कंट्रीब्यूट नहीं कर रही है सेगमेंटेशन फॉल्ट में। तुमने थोड़ा सा और कमेंट किया, अभी भी सेगमेंटेशन फॉल्ट आ रही है, मतलब ये लाइन भी सही है। फिर तुम इसको अनकमेंट कर दो, पता चल गया कि यार ये तो सही है ना, तो ये लाइन जो भी सही है उनको दोबारा से अनकमेंट कर दिया। फिर तुमने यहाँ पर फिर से कुछ और लाइन कमेंट कर दी और अब सेगमेंटेशन फॉल्ट अचानक से सही हो गई और तुम्हारे पास कुछ आउटपुट आ गया, भले रॉन्ग आया चाहे राइट आया पर आउटपुट आ गया। तो तुम्हें पता चल जाएगा कि यार ये जो सेट ऑफ लाइंस है ना, इसमें से कोई लाइन सेगमेंटेशन फॉल्ट कॉज कर रही है। तो तुम्हारी सर्च जो है वो नैरो डाउन हो गई ना।
तुम्हें पता कि यहाँ यहाँ से कोई सेगमेंटेशन फॉल्ट है तो यहाँ पर देख लो कि तुम क्या कर रहे हो, एरे इंडेक्स ऑटो बाउंड कर रहे हो कि मेमोरी पूरी बहुत ज़्यादा यूज़ करके रखी है। तो वो सारी चीज़ें अब तुम दिमाग लगा सकते हो इस पोर्शन ऑफ कोड में, तुम्हें पता है बाकी कोड तुम्हारा सही है। तो भाई समझ में आया, ये हमारा एक्शन प्लान होना चाहिए। ये चार चीज़ें हैं जो काफ़ी काम आती है डिबगिंग टाइम में, है ना। हम लोग हमेशा सोचते हैं कि हमारा फ्लो हमेशा अच्छे से काम करेगा, हैप्पी फ्लो में जाएंगे और कोड लिख के आ जाएंगे, पर हम लोग को ये पता नहीं होता कि अगर कोड काम नहीं करा, सेगमेंटेशन फॉल्ट आ रही है या फिर रॉन्ग आंसर आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे। हम लोग, हमारे पास कुछ एक्शन प्लान ही नहीं होता, हम लोगों ने कभी सोचा ही नहीं होता उसके लिए कि हम लोग क्या करेंगे। तो भाई अब तुम समझ जाओ कि कभी भी तुम्हारा कुछ भी रॉन्ग आउटपुट आए तो बैठ के कोड पढ़ना नहीं है, तुरंत ये चार पॉइंट निकालना अपने और इन चारों पे एक्शन शुरू कर देना कि ये करना, ये करना, ये करना। बहुत जल्दी डिबग हो जाएगा। चाहे तुम एक्सपेरिमेंट करके देखना अगली बार, तुम ऐसे डिबग करना और फिर ये चार पॉइंट यूज़ करके डिबग करना। खाली कोड पढ़ते रहोगे ना बहुत टाइम लग जाएगा कि कहाँ पर गड़बड़ है। ये चार पॉइंट क्या करते हैं, ये चार पॉइंट बेसिकली हमारे हेल्प कर रहे हैं कि हमारे इतने बड़े कोड में ये जो हमारी जो सर्च स्पेस है ना, कि अभी हमें यहाँ पर बग ढूंढना है, है ना, सर्च स्पेस यहाँ पर बग ढूंढना है, कहाँ पर बग है एक्चुअल में, है ना। बग, बग बना देते हैं यहाँ पर ऐसा, ठीक है, ये बग है। तो अब हमें यहाँ पर बग ढूंढना है। तो बेसिकली ये सर्च स्पेस में अभी इतनी बड़ी सर्च स्पेस है यार, कहाँ पर मिलेगा बग कुछ पता नहीं है। तो धीरे धीरे हम लोग ये चार पॉइंट जो फॉलो करते हैं ना, इन चार पॉइंट को फॉलो करने से ये जो सर्च की स्पेस है ना वो स्मॉलर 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 होती जाती है और हम लोग को पता चल जाएगा कि बग यहाँ पर है, उसको ख़त्म कर दो, सिंपल है। तो जल्दी से समअप कर लेते हैं। सिनेरियो क्या लिया था हम लोगों ने कि हम लोगों ने कोड किया, हम लोगों ने आगे के जितने भी रूल हम लोगों ने पढ़े थे कि प्रॉब्लम स्टेटमेंट, इनपुट आउटपुट और कंस्ट्रेंट्स का कैसे यूज़ करना है, उन सबसे करके बढ़िया अच्छे से कोड करा और फिर भी कोड हम लोग का चला नहीं। कोड चला नहीं तो हम लोग के पास तीन पॉइंट दिमाग में आने चाहिए। सबसे पहले तो हम लोग को कस्टम इनपुट को सेट करना चाहिए, जो हम लोग को बटन दिया होता है वो इसी काम के लिए होता है कि डिबगिंग में काम आता है बहुत ज़्यादा। उसके बाद हम लोग को जो कस्टम इनपुट इसमें डाल रहे हैं उस पर तुम्हें ड्राई रन कर देना चाहिए फिर से एक बार। तुम कर चुके होगे पर एक बार फिर से ड्राई रन कर लो, चेक कर लो कि लॉजिक तो गड़बड़ नहीं है। अगर लॉजिक ही गड़बड़ है तो कोड में कोई गड़बड़ नहीं है, सिंपल है भाई, लॉजिक ही तुम्हें गलत लिखा है तो लॉजिक सही करो पहले, फिर इसको कोड में सही करो। पर अगर लॉजिक सही आ रहा है तो तुमने हर जगह ये कस्टम इनपुट डाल दिया, फिर तुम हर जगह प्रिंट स्टेटमेंट लगा दो। प्रिंट स्टेटमेंट लगाओगे तो तुम्हें पता चल जाएगा कि यहाँ पर ये वैल्यू होनी चाहिए, यहाँ पर ये वैल्यू होनी चाहिए, यहाँ पर ये वैल्यू होनी चाहिए। तो तुम्हें पता चल जाएगा यहाँ पर ये वैल्यू सही है, यहाँ पर ये वैल्यू सही है, पर यहाँ पर ये वैल्यू सही नहीं आ रही है। जैसा कि मैं ड्राई रन कर रहा हूँ उसमें कुछ और वैल्यू आ रही है, यहाँ पर कुछ और वैल्यू आ रही है। इसका मतलब क्या है, गड़बड़ यहीं पर है। आ रही बात समझ में? तो भाई ये पता चल जाएगा। फिर तीसरी चीज़ मैंने क्या बोली, अगर तुम्हारे यहाँ फंक्शंस हैं, बहुत सारे फंक्शंस लिखे हैं, दो तीन फंक्शन लिखे हैं, तो उन सबको स्टब मार दो। उन सब की वैल्यू जो वो रिटर्न करेंगे सॉल्व करने के बाद तुम्हारे इस कस्टम इनपुट पे वो सारी वैल्यू यहाँ पर लिख दो, पहले लिख दो, है ना। तो तुम्हें अगर कोड सही काम कर गया, इसका मतलब क्या है, इस किसी फंक्शन में ही गड़बड़ थी। तुमने जैसे फंक्शन की सही वैल्यू लिखी अपने पास से तो कोड सही काम कर गया। तो धीरे धीरे एक एक को अनकमेंट करो और देखो जिसको अनकमेंट करते ही अगर दोबारा से आउटपुट रॉन्ग हो जा रहा है तो मतलब उसी फंक्शन में गड़बड़ है। तो मैंने बोला स्टब कर लो। और लास्ट फोर्थ पॉइंट क्या बोला मैंने कि भाई कमेंट करो specific section of your code.
यहाँ पर कोड लिखा है, कुछ कमेंट करके देखो क्या सेगमेंटेशन फॉल्ट जा रही है। अगर जा रही है इसका मतलब क्या है, इसी सेक्शन ऑफ कोड में गड़बड़ है। अगर नहीं जा रही तो इसको अनकमेंट कर दो, मतलब ये कोड तो सही चल रहा है। फिर कुछ और कमेंट करके देखो, फिर देखो क्या जा रही है। अगर जा रही है इसका मतलब इसी में गड़बड़ है, नहीं तो ये भी सही चल रहा है। तो ये तीन चार पॉइंट बोले हैं ना, एक्चुअली में चार बोले हैं, और ये काफ़ी हेल्प करेंगे तुम्हारा ये जो बग फाइंड करने में, ये जो तुम्हारी सर्च स्पेस है इसको रिड्यूस करने में। आई होप समझ में आ गया होगा। और आई होप अगर तुम्हारा कभी भी प्रॉब्लम, मतलब पहली बात तो मैं यही होप नहीं कर रहा हूँ कि तुम अटको, तुम्हारे बग आए, तो अगर कभी बग आता है तो आई होप कि भाई ये पॉइंट चार पॉइंट तुम्हारी हेल्प करेंगे, है ना। ये कोई नहीं सिखाता यार, ये एक्सपीरियंस से तुम्हें धीरे धीरे डिबगिंग करते करते तुम्हें समझ में आता है क्या इफेक्टिव है तुम्हारे लिए और क्या इफेक्टिव नहीं है तुम्हारे लिए, है ना। चलो थैंक्स, नोट्स मिल जाएंगे पैट्रियन पेज पे, कोड तो हम लोगों ने कुछ करा नहीं है इसमें।